डियर स्टुडेंट गुद बॉर्निंग अलफ यू आई एम रमी राज टीजर आफ साइस अनिर इन्सुट आफ एजुकेशन आज मैं कुछ वीडियो लेके आई हूँ तो कम्प्यूटर्स फाइफ क्लास के बारे में मैं बताऊंगी आज चले के हम लोग इसके बारे में जाने तो फस्ट चाफ्टर फस्ट चाफ्टर है वैजलीटी ओफ कम्प्यूटर की बहुत मुखी परतिभा तो कम्प्यूटर है क्या तो कम्प्यूटर आर एफ्रिवियर कम्प्यूटर हर जगा है अट होम, स्कूल, एंड होस्पिटल घरो में हो, श्कूल में हो या होस्पिटल हो या रेल्बी अस्टेशन Most of our daily activities either involve the use of our defense on information from एक कम्प्यूटर हम लोग की महत्वे है हमारे लिए कि हम लोग के daily life में इसका उपयोग हम लोग करते हैं किसी भी जनकारी को जानने के लिए तो यह तो हम लोग जाने की computer क्या था? reality of computer अब हम इसका जानेंगे, इसका parts और भी बताए गया है जैसे की feature of a computer तो feature of a computer, computer की सुविदा computer की सुविदाएं क्या-क्या है? या character, streak of computer या computer की विसस्ताएं तो first बताएंगे speed speed एक computer works very fast computer बहुत ही तेजी से काम करता है it has very high speed यह बहुत ही तेजगती से चलता है तो यह हम लोग बताएं कि speed क्या है? speed की बाएं अब second में हम लोग जानेंगे accuracy एक computer is an accurate machine computer जो है एक static machine है it can perform calculation without any mistake वो बिना गलती किये हुए काम करता है देखिए फिर third number हम लोग जाने की third number क्या है तो third number में हम लोग आएंगे तो third number में है storage तो storage क्या होता है कि किसी चीज को हम लोग store कर लें जैसे की एक computer can store has amount of data and information in its storage space which is known as memory एक computer ऐसा है कि किसी भी amount data हो या कोई भी जनकारी हो उसको store करके कहां रखेगा तुम भी मोरी में रखता है तो यह हम लोग जाने storage उसके बाद जाने fourth number की fourth number में क्या है तो daily gains तो daily gains क्या होता है तो लगन एक computer does not get tried of working for long period of time computer कभी थकता नहीं है वो बिना थके हुए long time तो बहुत समय तक काम कर सकता है वो कभी थकता नहीं है आज तो हम लोग जाने कि वर्जलिटी of computer क्या था feature of computer उसके बारे में जाने अगिला topic हम कल अगले class में बताएंगे आज इतना तक तक आप लोग note कीजिए थाइंगे थाइंगे